इस वीडियो को शुरू करने से पहले कुछ तस्वीरें भारतीय स्थापत्य की देखते हैं। पहला जो पिक्चर है वो है पीसा की मीनार का। इसका चार डिग्री झुकाव है और काशी का एक शिव मंदिर है जो भारत में उसका नौ डिग्री झुकाव है। फिर भी पीसा की जो मीनार है उसको इतनी प्रसिद्धि मिली और काशी के शिव मंदिर को उपेक्षित कर दिया गया, छिपा दिया गया, उसके कहीं कोई विवरण नहीं मिलते हैं। ऐसे कई मंदिर हैं, कई स्थापत्य है भारत में। एक दूसरा चित्र जो अब आ रहा है तो इसमें देखिए, एक साथ यदि जूम करके देखते हैं तो पाँच आदमी हमें दिखाई देते हैं, पर उन पाँच आदमियों में सिर एक ही है। कितनी अच्छी स्थापत्य रही होगी। ये मैं केवल कुछ चित्र ही दिखा रहा हूँ आपको, पूरे नहीं दिखाऊँगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाने वाला है। अगला जो चित्र है वो राजस्थान का है। ये राजस्थानी दुर्ग परंपरा का केवल एक दुर्ग मैंने दिखाया है। इसका स्थापत्य जरा गौर से देखिएगा, ठीक है। अब आते हैं हम दूसरे स्थापत्य पर जो दक्षिण भारत के मंदिरों का है। ये दक्षिण भारत का केवल एक मंदिर है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ज़्यादा नहीं दिखाऊंगा। ये सारी तस्वीरें नेट पर उपलब्ध हैं और नेट से ही मैंने डाउनलोड करी हैं। इसमें मेरा कोई इन तस्वीरों को लेने में मेरा कोई पर्सनल वो नहीं है, मैं खुद नहीं गया हूँ, सब कुछ नेट पे उपलब्ध जानकारी है, ठीक है। तो अब हम भारतीय संस्कृति की जो स्थापत्य कलाएँ देख चुके हैं, अब आगे देखते हैं। अब मैं अंग्रेज़ों और मुग़लों की बनाई हुई भी दो तीन इमारतें दिखाऊंगा। देखो, ये अंग्रेज़ों की बनाई हुई एक इमारत है और नेक्स्ट आने वाली है, तो ये भी अंग्रेज़ों की एक बनाई हुई बहुत फेमस इमारत है, जिसे लोग बाग कहते हैं कि इनका स्थापत्य बहुत ज़ोरदार है, इनका स्ट्रक्चर बहुत ज़ोरदार है। एक मुग़लों की बनाई हुई भी इमारत है जिसके बारे में जिसके बारे में कहा जाता है कि इसका स्थापत्य भी बहुत ज़ोरदार है। केवल एक एक उदाहरण ले रहा हूँ मैं, ज़्यादा उदाहरण नहीं ले रहा। ये मुग़लों का बनाया हुआ ताजमहल है, ठीक है। तो अब देखते हैं, अब हम आते हैं आधुनिक संसद के पहले चित्र पर। इसमें चाणक्य दिखाया गया है, वो चाणक्य जिसने सिकंदर को अकेले हरा दिया था, धनानंद को अकेले हरा दिया था एक आदमी की सहायता से। ये वो महान चाणक्य है जो भारतीय संस्कृति का प्रतिनिधित्व करते हैं। ये दूसरा चित्र है जिसमें अशोक स्तंभ का चक्र दिखाया गया है। ये चक्र भी आ, अलग चीज़ों का प्रतिनिधित्व करता है। जिस टाइम देश आज़ाद हुआ था उस समय भारत में चौबीस रियासतें लगभग छोटी बड़ी थी जिनका एकीकरण किया गया था और उससे भारत का निर्माण हुआ था। तो इस जो चक्र में चौबीस तारे हैं, ये उन चौबीस रियासतों का प्रतिनिधित्व करते हैं। छोटी मोटी रियासतें कई थी जो उनमें विलोप हो गई थी, पर मुख्य चौबीस रियासतें थी, ये उसका प्रतिनिधित्व करते हैं।
ये है महान अशोक स्तंभ का चक्र, जो बार बार संदेश दे रहा है कि हमें 24 घंटे चलते रहना चाहिए और मेहनत करती रहनी चाहिए और प्रगति पथ पर अग्रसर होना चाहिए। और सबसे महत्वपूर्ण और सबसे आखिरी, अखंड भारत का जो प्रदर्शन किया गया है कि पहले अखंड भारत कितना बड़ा था, कहाँ तक फैला हुआ था, ये जो कुछ चीज़ें हैं ये बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। तो हमने देखा कि किस तरह से हमारी मूल धरोहर को छुपाकर हमें उस इतिहास को बताया गया है जो हमें हमारे इतिहास को कम आंकने को मजबूर करेगा। अब जब संसद भवन में हमें उस इतिहास की झलक देखने को मिल रही है तो लोगों को परेशानी तो होनी है जो ये नहीं चाहते कि हमें हमारा वास्तविक इतिहास पता चले, इसलिए बहकावे में ना आए। ये लोकतंत्र का मंदिर है और इसकी सुरक्षा हमारा दायित्व है। वंदे मातरम।